कक्षा ग्यारह जीव विज्ञान के अंतर्गत पहला चैप्टर है जीव जगत, The living world. इसमें जो टॉपिक्स हैं, प्राणी उपवन अथवा चिड़ियाघर, संग्रहालय, हरबेरियम और वनस्पति उद्यान। इसके अलावा भी इसमें जो वर्ग की संवर्ग के जो पदानुक्रम हैं उनके बारे में अध्ययन किया जाएगा। चलिए आइए, स्वागत है आपका। जीव जगत में विविधता, सबसे पहले बात इस यूनिट की करते हैं। जीव जगत में जो विविधता है, डाइवर्सिटी इन living world, इसके अंतर्गत हम फोर चैप्टर का अध्ययन करेंगे। चैप्टर वन जीव जगत जो अभी हम कर रहे हैं, और टू में होगा जीव जगत का वर्गीकरण, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, और थर्ड चैप्टर होगा वनस्पति जगत, प्लांट किंगडम, और फोर्थ होगा प्राणी जगत। तो अभी बात करते हैं जीव जगत, The living world. जीव जगत क्या है, what is living. इसके अंतर्गत हम जीव जगत की विविधता, वर्ग की संवर्ग और वर्ग की सहायता साधन। तो जीव क्या है? जीव जैसे हम नॉर्मली पिछले क्लासों में पढ़ते थे कि सभी जीव जो हैं उनके कुछ विशेष लक्षण होते हैं जिनके कारण उसको जीव कहते हैं, चाहे पौधे हो चाहे जंतु हो। सभी जैसे हम कहते हैं सभी जीवों में वृद्धि होती है, सभी जीव जनन करते हैं, जीवों में जो उपापचयन की क्रियाएं होती है वह होती हैं, और जीव रसायन के बने होते हैं, पर्यावरण के प्रति उद्दीपन जीवों में होता है, अन्य इसी प्रकार के बहुत सारे लक्षण। दूसरी बात आती है जीव जगत में विविधता। अब जो पादप जगत है, जो जंतु जगत है या प्राणी जगत है, इसमें बहुत सारी विविधता है। लगभग 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन स्पीसीज इसमें पाए जाते हैं जो अभी ज्ञात है, और पूरे संसार भर में इनको इनको एक पहचान के लिए इनमें द्विनाम पद्धति कैरोलस लीनियस द्वारा एक नाम पद्धति का आविष्कार किया गया, जिसमें प्रत्येक जीव को दो नामों से जाना जाता है, उसके वंश तथा उसके जाति से। लीनियस ने अपने पब्लिकेशन का टाइटल सिस्टमा नेचर रखा है। प्रत्येक जीव का अपना एक वैज्ञानिक नाम जो पूरे संसार में स्वीकार्यता उसकी होती है। पौधों का वैज्ञानिक नाम ICBN कहते हैं इसको, international code of botanical nomenclature. और जो प्राणियां प्राणी हैं या जंतु हैं उनको ICZN बोलते हैं, international code of zoological nomenclature.
जैसे आम का वैज्ञानिक नाम है मेंजीफेरा इंडिका, उसका जो मेंजीफेरा है वो उसका वंश होगा और उसकी जाति हुई इंडिका। तो इसी प्रकार कई नाम सुविधाजनक नाम होते हैं, जैसे हम गेहूं, चावल, पौधे, जंतु, मछली, इस प्रकार से कॉमन टेक्सा का उपयोग करते हैं। एक वैज्ञानिक शब्दावली इसका यूज की जाती है जिसे कहते हैं टेक्सा। अब बात करते हैं वर्ग की संवर्ग, टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज। इसमें जो है नीचे से ऊपर की ओर हम जाते हैं। सबसे नीचे जो है एक स्पीशीज है, एक जाति है, उससे बड़ी चीज़ होती है वंश, वंश से कुल और कुल से फिर गण, गण मीन्स ऑर्डर अंग्रेजी में बोलते हैं, वर्ग फिर, और उसके बाद संघ और जगत। अब एक एक करके इनका अध्ययन करेंगे हम। जैसे जाति है, जाति जो है सबसे मौलिक समानता उसमें होती है, प्रत्येक जीव का मौलिक गुण उसमें होंगे और समीपस्थ संबंधित आकार की विभिन्नता के कारण उन्हें एक दूसरे से अलग कर सकते हैं। जैसे मंजीफेरा इंडिका है, उसमें जो इंडिका है वो उसकी जाति होगी। और इसी तरह सोलेनम ट्यूबिरोसम आलू को बोलते हैं, उसमें ट्यूबिरोसम आलू का स्पीसीज है, उसकी जाति है। जैसे पैंथेरा लियो, लियो क्या है, उसकी जाति है शेर की। इन सभी तीनों नामों में ये कॉमन जो उसके बाद आ रहे हैं, जैसे इंडिका, ट्यूबरोसम, लियो, ये जाति को बताते हैं। और उससे बड़ी कैटेगरी है वंश या जीनस जिसे कहते हैं। वंश से संबंधित जाति का एक वर्ग आता है। वंश जो है संबंधित कोई भी जाति का एक वर्ग आता है, मतलब एक पर्टिकुलर जाति से बड़ी चीज होगी वंश। वंश के अंतर्गत कई प्रकार की जाति आ सकती है। वंश जो है समीपस्थ संबंधित जातियों का एक समूह है। उदाहरण के लिए आलू, टमाटर तथा बैंगन एक यह दोनों अलग अलग चीज है। मतलब जैसे आलू, टमाटर और दूसरी चीज आई बैंगन, लेकिन यह सभी सोलेनम वंश में आते हैं। जैसे शेर है, शेर को पंथरा लियो बोलते हैं, चीता को पंथरा पार्डस बोलते हैं तथा बाघ को पैंथर टिग्रिस बोलते हैं। इसमें जो पैंथर हैं या पैंथरा इसको बोलते हैं, या इनमें जो टिग्रिस है, लियो है, पार्सस है, ये उसके जाति हैं, परंतु वंश सबका पैंथर या पैंथरा इसको बोलते हैं, जिसमें बहुत गुण जो है समान होते हैं, पैंथरा वंश में आते हैं।
अगली चीज आती है कुल या फैमिली जिसे कहते हैं। इसमें संबंधित वंश आते हैं, वंशों का समूह समझ लीजिए। वंश तथा जाति की तुलना में जो है कुल फैमिली कम समानता प्रदर्शित करती है। कुल के वर्गीकरण का आधार पौधों के कायिक तथा जनन गुण है। उदाहरण, पौधों में तीन विभिन्न वंश सोलेनम, पिटूनिया तथा धतूरा को सोलेनेसी कुल में रखते हैं, जबकि पैंथरा जिसमें शेर है, बाघ है, चीता आते हैं, को फेलिस बिल्ली के साथ फेलिडी कुल में रखे जाते हैं। इस प्रकार यदि आप बिल्ली या कुत्ते के लक्षण को देखो तो आपको दोनों में कुछ समानताएं, कुछ विभिन्नताएं दिखाई पड़ेंगे। उन्हें दो कुलों कैनिडी तथा फेलिडी में गया है। अगला क्रम आता है गण, ऑर्डर। गण उच्चतर वर्ग होने के कारण कुलों के समूह होते हैं, जिसके कुछ लक्षण एक समान होते हैं। इसमें एक जैसे लक्षण कुल में शामिल विभिन्न वंश की अपेक्षा कम होते हैं। इसका मुख्य आधार जो है पुष्पी लक्षण होता है। फिर आता है अगला क्रम वर्ग या फैमिली। इस संवर्ग में संबंधित गण आते हैं। उदाहरण प्राइमेटा गण जिसमें बंदर है, गोरिल्ला है, गिबान है, ये आते हैं। और कार्निवोरा गण इसमें बाघ है, बिल्ली है, कुत्ता आते हैं। इनको मैमेलिया में रखा गया है। इनके अतिरिक्त मैमेलिया वर्ग के अन्य गण आते हैं। अगला क्रम है उससे बड़ा क्रम संघ, फाइलम जिसे कहते हैं। वर्ग संघ एक ऐसा वर्ग है जिसमें जैसे मछली है, उभयचर है, सरीसृप है, पक्षी है, स्तनधारी एक साथ है। अगला उच्चतर संवर्ग जिसे हम संघ कहते हैं, इनमें क्या है कि सभी को एक समान गुणों जैसे पृष्ठरज्जु, नोटोकार्ड या पृष्ठीय खोखला तंत्रिका तंत्र के होने के आधार पर कॉर्डेटा में रखा गया है। इनको सभी को, मछली को भी, उभयचर को, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी को। पौधों में इन वर्गों जिसमें कुछ ही एक समान लक्षण होते हैं, उच्चतर संवर्ग भाग या डिवीजन कहते हैं जिसे। पौधों में उसी चीज को डिवीजन कहा जाता है। अब उसे उच्चतर क्रम आता है जगत, किंगडम। जंतु के वर्गीय तंत्र में विभिन्न संघों के सभी प्राणियों का उच्चतम संवर्ग जगत में रखा गया है, जबकि पादप जगत में विभिन्न भाग डिवीजन के सभी पौधों को रखा गया है। विभिन्न समूह के सभी प्राणियों को एक अलग अलग एनिमेलिया में रखा गया है और पौधों को प्लांटी में रखा गया है।
तो इन दो वर्गों को जंतु तथा पाद पाद जगत कहते हैं। एक को जंतु, दूसरे को पादप जगत कहते हैं। तो इस प्रकार से जैसे जगत है, फिर उसका संघ है, पादपों में उसको डिवीज़न या भाग बोलते हैं। उसके बाद नीचे और वर्ग आता है, फिर गण आता है, फिर कुल आता है, फिर वंश आता है, फिर उसकी जाति आती है। ये क्रम पूरा होता है। वर्ग की सहायता साधन, वर्ग की सहायता साधन टेक्सोनॉमिकल एड्स जिसे कहते हैं, वर्ग की सहायता साधन। जीवों की पहचान के लिए एक गहन तथा आधुनिक उपकरणों से संसाधित प्रयोगशाला तथा प्रयोगशाला से बाहर के पर्यावरण की आवश्यकता होती है। मतलब कोई भी जीव को आप अगर देखें तो उसका अध्ययन हम तब कर सकते हैं जब वो जीव हमारे किसी न किसी रूप में हमारे साथ हो। ये या तो हरबेरियम हो उसका, या तो कोई Botanical garden हो इस प्रकार का, जिसमें विभिन्न प्रकार के वनस्पति उसमें लगाए हों, या कोई संग्रहालय हो जिसमें एक वो पौधे और जंतुओं को परिरक्षित उनके नमूने रखे जाते हैं। जैसे प्राणियों के नमूने सुखा कर रखे जाते हैं, कीटों को एकत्रित करके मारने के बाद कीटों को डब्बों में पिन लगा कर रखते हैं। बड़े प्राणी हैं जैसे पक्षी हैं, स्तनधारी हैं, इनको परिरक्षित करने के लिए उनमें भूसा या कोई चीज़ भर दिया जाता है जिससे वह सड़े नहीं, कोई चीज़ अंदर से फिलिंग की जाती है तो वह संग्रहालय में रखते हैं। इसी प्रकार प्राणी उपवन चिड़ियाघर होते हैं जिसमें स्पष्ट रूप से आप उन वन्य प्राणियों को देख सकते हैं चिड़ियाघर में, और उनका जो किस प्रकार का उनका व्यवहार है उसको सामने देख के आप उससे परिचित हो सकते हैं। कुंजी अथवा चाबी, यह क्या है? एक अन्य साधन सामग्री है जिसका उपयोग समानताओं तथा असमानताओं पर आधारित होकर पौधों तथा प्राणियों की पहचान में किया जाता है। यह कुंजी विपरीतार्थी जो अलग अलग लक्षण हैं को प्रायः जोड़ों युग्मों में, जिन्हें युग्मित कहते हैं, के आधार पर होते हैं। कुंजी दो विपरीत विकल्पों को चुनने को दिखाती हैं। इसके परिणाम स्वरूप एक को मान्यता तथा दूसरे को अमान्यता प्राप्त होती है। कुंजी में प्रत्येक कथन मार्गदर्शन का कार्य करता है और पहचानने के लिए प्रत्येक वर्ग की संवर्ग में जैसे कुल है, वंश है, जाति के लिए अलग अलग वर्ग की कुंजी की आवश्यकता होती है। Thank you.